गुजरात में विधानसवा चुनाव से पहले ही कॉंग्रेस को बड़ा जटका लगा है दो दिन पहले ही कॉंग्रेस से इस्तिफा देने वाले राज़े के पुरुप मुख्यमंत्री और कॉंग्रेस के दिग्जनेता नरहरी अमीन आज बीजेपी में शामिल हो गए नरहरी अमीन नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में BJP में शामिल हुए मोदी से गले मिलने के बाद अमीन ने दावा किया कि राज़े में एक बार से BJP की सरकार बनेगी के 90 में कॉंग्रेस की 32 सिट आई थी वो 32 से कम सिट गुजरात में कॉंग्रेस की आने वाली है नरहरी अमीन ने गुजात में टिक्टों के बटवारी से नाराज होकर दो दिन पहले ही कॉंग्रेस से इस्तिफा दे दिया था नरहरी अमीन बीजेपी में सामिल होने से पहले न सिर्फ ए आई सिसी के डेलिगेट थे बलकि वह गुजात विधानसवाद चुनाओं को लेकर बनी कॉंग्रेस की कॉर कमीटी के सदस्से भी थे